नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं एक amplifier के बारे में नई सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं, जिसमें मैं आपको ट्रांजिस्टराइज्ड amplifier की designing के बारे में बताऊंगा। तो इस सीरीज़ को स्टार्ट करने से पहले मैंने सोचा कि आपसे थोड़ा सा इंटरेक्शन किया जाए, और ये इंटरेक्शन इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये सीरीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और मैं सोच रहा था कि किस तरीके से इन वीडियोस को बनाऊं। लगभग मुझे लगता है पाँच, छः या दस जितने भी वीडियोस बन जाए, मुझे पता नहीं है अभी। और ये वीडियोस जो हैं ये सीरियस व्यूअर के लिए हैं, शायद उतने ज़्यादा लोग इन वीडियोस को पसंद ना करें, लेकिन इन वीडियोस को देखने से आपको एक एम्पलीफायर्स के बारे में थॉरो नॉलेज हो जाएगी कि उसका सर्किट किस तरीके से एनालाइज करते हैं और कौन सा सर्किट अच्छा होता है। आपने देखा होगा कि मैंने अभी तक किसी इंडियन amplifier का रिव्यू नहीं किया है। वो इसलिए मैंने नहीं किया है क्योंकि उनके सर्किट इतने अच्छे नहीं होते हैं। तो ये अच्छा और ख़राब किस तरीके से डिसाइड करना है, ये सारी चीज़ें आप इस वीडियोज़ में जान जाएंगे। फ्रेंड्स, amplifier की designing प्योरली एक इंजीनियरिंग सब्जेक्ट है, तो अगर मैं इसे पूरे डिटेल में बताऊंगा तो हो सकता है कि ये बोरिंग हो जाए। तो मैंने बीच का रास्ता निकाला है, मैं थ्योरी आपको पूरी बताऊंगा। पार्ट्स की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं ये बिकॉज एक बहुत ही इन डेप्थ का सब्जेक्ट है और यूट्यूब के वीडियोस में इसको कवर करना मुश्किल है। तो इसका सिंपल तरीका निकाला है कि एक बार अच्छे से एनालाइज करने के बाद मार्केट में जो भी अवेलेबल सर्किट है जिन्हें हम अच्छा मानते हैं उनके बेस पर हम designing करेंगे और उनके बेस पर हम समझेंगे कि किस तरीके से सर्किट अच्छा है या ख़राब है। तो वहाँ पर आपको ये भी कॉम्प्लिकेशन नहीं होगा कि पार्ट की वैल्यू कैसे निकालनी है। आपको ये ज़रूर पता चल जाएगा कि पार्ट की वैल्यू कम या ज़्यादा करने से क्या फ़र्क पड़ता है। और ओवरऑल कोई भी सर्किट अगर आपको दिख जाएगा मार्केट में या इंटरनेट पर, तो ये सारी चीज़ें जो मैं डिस्कस करूंगा उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो सर्किट अच्छा है, कितना अच्छा है, कितना ख़राब है, और आप उस सर्किट को यूज़ में ला सकते हैं या नहीं ला सकते हैं। मैं ये तो नहीं कहता हूँ कि मैं आपको इंजीनियर बना दूंगा और आप amplifier खुद से डिज़ाइन करने लगेंगे, लेकिन इतना ज़रूर है कि इन वीडियोस को देखने के बाद आपको amplifier के सर्किट्स की अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी और आप किसी भी सर्किट को देख के ये एनालाइज कर लेंगे कि हाँ, इस सर्किट को मुझे यूज़ में लाना है या नहीं लाना है। और दो सर्किट का कंपैरिजन भी आप कर सकते हैं कि ये वाला सर्किट अच्छा है, ये वाला सर्किट ख़राब है। और बिकॉज मेरे पास लिमिटेड रिसोर्स है तो बहुत अच्छे ग्राफिकल तरीके से मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा। ट्राई करूंगा, मेरी ज़्यादातर ड्राइंग हाथ की ही बनाई होंगी, तो थोड़ा सा आपको ये चीज़ बर्दाश्त करनी पड़ेगी क्योंकि मेरे पास कोई ग्राफिक डिज़ाइन की टीम नहीं है कि जो अच्छे ग्राफिक डिज़ाइन कर सके। सारा वीडियो शूट और एडिट मैं ही करता हूँ और टाइम मुझे कम मिल पाता है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा। और इस बीच में जो रिव्यू वगैरह वाले वीडियो होते हैं amplifier के अलग अलग तरह के बोर्ड्स के, वो वीडियो भी आते रहेंगे और कुछ प्रोडक्ट के वीडियो भी आते रहेंगे, तो वो मैटर अपना अलग कंटिन्यू रहेगा और amplifier designing के वीडियोज़ अलग कंटिन्यू रहेंगे। इनको मैं एक amplifier designing का प्लेलिस्ट बना के उसमें डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। तो हर वीडियोज़ में मैं इंट्रो नहीं दूंगा इस तरीके का, ये फर्स्ट वीडियो है इसलिए मैं यहाँ पर इंट्रो दे रहा हूँ। और ये फर्स्ट वीडियो है, यहाँ पर हम amplifier के इनपुट सेक्शन के बारे में जानेंगे और amplifier का जो बिल्डिंग ब्लॉक है यानी कि ट्रांजिस्टर है वो किस तरीके से काम करता है, इन चीज़ों के बारे में हम समझेंगे।
और यहाँ ऑब्वियस सी बात है, इतना तो आप समझ लीजिए कि जब ये इतनी डेप्थ में हम बात करेंगे तो वीडियोस लंबी होनी लाजमी है। और मैंने अभी तक देखा है कि इस तरीके की वीडियो हिंदी में अवेलेबल नहीं है यूट्यूब पर, तो मुझे उम्मीद है कि अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो आपका भी साथ इसमें मिलेगा। और बहुत सारे जो मेरे व्यूअर्स हैं जो बिना सब्सक्राइब किए हुए देखते हैं, तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्रिप्शन जो है एक यूट्यूबर के लिए बहुत बड़ा बेस होता है, उससे काफ़ी स्ट्रेंथ मिलती है। और बाकी जो भी चीज़ें सपोर्ट के लिए मेरे आप कर सकते हैं, मेरे चैनल के सपोर्ट के लिए कर सकते हैं, वो चीज़ें करते रहिए। पहले के वीडियोज़ में मैं काफ़ी बार आपको बता चुका हूँ कि जो भी मैं लिंक नीचे देता हूँ उन लिंक के थ्रू आप ख़रीदारी कीजिए, कोई भी ख़रीदारी कीजिए तो उससे थोड़ा सा कमीशन मुझे मिलता है, तो काफ़ी सारी चीज़ें मुझे ख़रीदनी पड़ती हैं इन वीडियोज़ को दिखाने के लिए। और आप जानते हैं कि ये बहुत ही सब्जेक्ट स्पेसिफिक वीडियो है और मैं कोई मॉनेटरी गेन के लिए नहीं करता हूँ, तो बहुत ज़्यादा मुझे कोई स्पॉन्सर मिलने का चांस नहीं है और मिलेगा भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर किसी चीज़ की सिर्फ तारीफ़ नहीं की जाती है, उसका एनालिसिस अच्छे से किया जाता है, अगर उसमें कमी है तो कमी बताई जाएगी। तो इस वजह से स्पॉन्सर वगैरह मिलना मेरे को टफ लगता है। आपका ही जो भी सपोर्ट है वही सपोर्ट मेरे लिए काफ़ी है। तो आइए इसी के साथ part 1 वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं power amplifier की DesigningAudioPowerAmplifier के बारे में समझना। और जिस power amplifier की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं उसको हम ट्रांजिस्टराइज्ड power amplifier बोलते हैं या डिस्क्रीट power amplifier भी बोलते हैं, यानी कि ये अलग-अलग कंपोनेंट से बना हुआ और ट्रांजिस्टर की हेल्प से बना हुआ amplifier है। तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि power amplifier actually में होती क्या चीज़ है। तो power amplifier एक ऐसा ऑडियो सिस्टम है जो कि आपके लाइन लेवल के सिग्नल को एक लार्ज सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है, जिससे कि हम स्पीकर को चला सकते हैं। नॉर्मली आपका लाइन लेवल का जो सिग्नल होता है वो 1 वोल्ट से लेके 3 वोल्ट आरएमएस तक का होता है और इसमें इतनी ज़्यादा करंट कैपेसिटी नहीं होती है कि ये एक स्पीकर को चला सके। तो इस तरह के लाइन लेवल के सिग्नल को हम amplifier की सहायता से पावर लेवल के सिग्नल में बदलते हैं, जिससे कि हमारा स्पीकर ड्राइव होता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको सिंपली बताता हूँ कि अगर एक हम 100 वाट का amplifier बनाना चाहते हैं जो कि आपके 8 ओम पर 100 वाट की पावर दे, 100 वाट की पावर 8 ओम पे प्रोड्यूस करने के लिए हमें लगभग 28 वोल्ट आरएमएस की ज़रूरत होगी 3.5 एम्पियर करंट पर, जो कि साइन वेव होगी। तो इस तरीके से आपने देख लिया कि power amplifier एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज और हाई करंट प्रोड्यूस करती है। उसके अलावा हमारे amplifier में गेन भी होता है। तो नॉर्मली जो एम्पलीफायर्स हम यूज़ करते हैं, power amplifier की मैं बात कर रहा हूँ, तो इसमें 20 से लेके 30 तक का गेन होता है। ये कोई स्ट्रिक्ट रूल नहीं है, आप इससे ज़्यादा भी गेन रख सकते हैं, आप इससे कम भी गेन रख सकते हैं। power amplifier का एक और कैरेक्टरिस्टिक होता है कि इसका इनपुट इम्पीडेंस बहुत हाई होता है।
जो कि 10 किलो ओम से ज़्यादा होता है और आउटपुट इम्पीडेंस बहुत कम होता है जहाँ पर कि स्पीकर लगाते हैं। तो इसका एग्जांपल मैं आपको पिक्चर में दिखा रहा हूँ। जैसे कि सपोज़ कीजिए कि लाइन लेवल आपका 1.5 वोल्ट आया और आपका एक amplifier है 20 या 30 गेन का, 20 से लेके 30 का गेन हो अगर आपके पास और डेढ़ वोल्ट आरएमएस की इनपुट हो तो आपको 50 वाट से लेके 100 वाट तक की आउटपुट 8 ओम की लोड पर मिलेगी। और जैसा कि पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि amplifier में बहुत ज़्यादा पैरामीटर्स और भी होते हैं, जैसे इसकी आउटपुट पावर कितनी है, कितने ओम पर, फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स कितना है, इसमें नॉइज़ कितनी है, और उसके बाद डिस्टॉर्शन कितना है, और इस amplifier का डैम्पिंग फैक्टर कितना है, और डायनामिक हेडरूम कितना है, स्लीव रेट कितना है। तो इस तरह के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो आप घबराइएगा नहीं, जैसे जैसे हम आगे चलेंगे वैसे वैसे ये चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी। 8 ओम के लोड पर मैंने एक चार्ट यहाँ पे दिया है कि किस तरह का amplifier आपका किस तरीके का देता है आउटपुट। तो 50 वाट की पावर अगर आपको 8 ओम के लोड पे चाहिए तो आपको 20 वोल्ट आरएमएस की आउटपुट पावर चाहिए और 3.5 एम्पियर में। इसी तरीके से अगर आपको 8 ओम पे 100 वाट की पावर चाहिए तो 28 वोल्ट की आरएमएस मिलनी चाहिए और आपको लगभग 5 एम्पियर की करंट मिलनी चाहिए। और इसी तरीके से 200 वाट के लिए 40 वोल्ट आरएमएस 7 एम्पियर की करंट और 400 वाट के लिए 57 वोल्ट की आरएमएस और 10 एम्पियर की करंट मिलनी चाहिए। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जिस तरीके से हमारे आउटपुट की पावर की रिक्वायरमेंट बढ़ती जाती है, उसी तरीके से हमारा आउटपुट वोल्टेज और करंट का रेशियो भी बहुत ज़्यादा बढ़ता जाता है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि किसी नॉर्मल amplifier में कितने सारे सेक्शन होते हैं। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो तीन सेक्शन होते हैं, बिल्कुल सिंपलिस्टिक तरीके से देखा जाए तो। तो पहला हमारा सेक्शन जो होता है किसी amplifier में वो होता है इनपुट सेक्शन। तो हमारा जो भी इनपुट सिग्नल आता है वो इसी सेक्शन में एंट्री करता है और उस सिग्नल को ही एम्पलीफाई करके नेक्स्ट सेक्शन को देता है, जिसे हम बोलते हैं वीएस सेक्शन, यानी कि वोल्टेज एम्पलीफिकेशन सेक्शन। और ये वीएस सेक्शन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। जितना भी आपका गेन क्रिएट होता है आपके amplifier में वो इसी सेक्शन में ज़्यादातर क्रिएट होता है। और उसके बाद आपका एक ड्राइवर सेक्शन होता है, यानी कि ये जो वीएस सेक्शन से आउटपुट मिलेगी वो आपके ड्राइवर सेक्शन में चली जाएगी। और ड्राइवर सेक्शन के बाद आपका नेक्स्ट होता है आउटपुट सेक्शन। तो इस तरीके से तीन या चार ड्राइवर और आउटपुट को आप एक हिस्से में मान लें तो तीन सेक्शन होगा। तो ये आपको सुनने में बहुत सिंपल लगा होगा, लेकिन आप जैसे आगे जाएंगे आप देखेंगे कि एक एक सेक्शन में किस तरीके से कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती है। उसके अलावा जितने भी मॉडर्न एम्पलीफायर्स हैं उनका एक मेन कैरेक्टरिस्टिक है, वो है फीडबैक। यानी कि जितने भी amplifier हम डिज़ाइन करते हैं उसमें हम आउटपुट को इनपुट पे वापस देते हैं। इनपुट के निगेटिव हिस्से में हम आउटपुट का एक हिस्सा फिर से वापस देते हैं, इसको हम बोलते हैं नेगेटिव फीडबैक। इसका क्या रोल है और कितना इम्पोर्टेंट है, ये सारी चीज़ें भी आपको आगे चल के पता चल जाएंगी।
और फ्रेंड्स, जब हम बात करते हैं ट्रांजिस्टराइज्ड amplifier की, तो चूंकि ट्रांजिस्टराइज्ड amplifier है तो जाहिर सी बात है कि ट्रांजिस्टर ही इसका बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है। तो आपको सबसे पहले ये जानना पड़ेगा कि एक ट्रांजिस्टर किस तरीके से amplifier का काम करता है। इसी सिंगल ट्रांजिस्टर के बने हुए amplifier को हम एक बड़े amplifier में जगह-जगह इम्प्लीमेंट करते हैं। तो इसलिए सबसे पहले हम जानेंगे कि ट्रांजिस्टर क्या है, किस तरीके से काम करता है। तो आप जानते हैं दोस्तों, ट्रांजिस्टर हमारे दो तरीके के होते हैं, एक एनपीएन ट्रांजिस्टर होता है, एक पीएनपी ट्रांजिस्टर होता है। और इन सब चीज़ों के बारे में जो भी मैं बता रहा हूँ आपको, एनपीएन या पीएनपी ट्रांजिस्टर और सारे भी टर्म जो आपको बीच में नहीं समझ में आ रहे हैं, ये सारे टर्म मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन आपसे ये भी रिक्वेस्ट मैं करूंगा कि आप इन चीज़ों को इंटरनेट पे सर्च करके देखिए कि एनपीएन ट्रांजिस्टर क्या है, पीएनपी ट्रांजिस्टर क्या है, ये किस तरीके से काम करता है। क्योंकि यहाँ मैं ब्रीफ में बताऊंगा तो आपको हो सकता हो समझ में ना आए। और यहाँ मेरा टारगेट ये भी है कि इतना डिफ़िकल्ट मैं ना बता दूं कि एक आम आदमी नॉर्मल जो हमारा मैकेनिक है या एक स्टूडेंट है उसे समझ में ना आए। तो सिंप्लिसिटी और कॉम्प्लेक्सिटी के बीच का रास्ता हम निकालते हैं।
इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक ट्रांजिस्टर की हेल्प से कॉमन इमीटर amplifier किस तरीके से बनाया जाता है, जो कि किसी भी amplifier का बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है। और उसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको amplifier के इनपुट स्टेज के बारे में बताऊंगा। लेकिन घबराइएगा नहीं, ये तीनों वीडियो मेरे रेडी हैं। एक्चुअली मैंने इनको एक सिंगल वीडियो बनाया था, लेकिन मैंने देखा कि काफ़ी लंबी वीडियो हो जा रही है, इसलिए मैंने इसको पार्ट में डिवाइड कर दिया है। और बिकॉज सारे वीडियो रेडी हैं, इसलिए मैं हर थर्ड डे पर एक वीडियो इसका अपलोड कर दूंगा। इसी के साथ नमस्कार एंड बाय फ्रेंड्स।